हेलो एवरीवन, एसएसटी में चैप्टर नंबर फोर आज स्टार्ट करेंगे, एयर अराउंड अस। इसका मतलब होता है हमारे आसपास का वातावरण, जो हवा है, वायुमंडल है, इसके बारे में हमको पढ़ना है। ये लेक्चर नंबर फर्स्ट है। जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है, चैप्टर नंबर जो फोर है आपका, इसका नाम है एयर अराउंड अस। एयर का मतलब क्या होता है? आपने कभी एयर को फील किया है? आप क्या करो, आप जहाँ भी बैठो अभी अपने आप, आप अपना जो हाथ है आप इसको ऐसे वेव करो अपने चारों तरफ। वेव करोगे तब आपको क्या फील हो रहा है? वेव करोगे तो आपके जो हैंड्स के जो पाम्स हैं, ये जो पाम्स है ना, ये हथेली, इस पर फील हो रहा है कि हाँ कुछ हमारे हाथ में आ रहा है और हमको थोड़ी सी फीलिंग आ रही है। तो ये जो चीज़ फीलिंग आ रही है ना, इसको बोलते हैं एयर। जो एयर होता है डिफरेंट टाइप के गैसेस का मिक्सचर होता है। डिफरेंट टाइप के जो गैसेस है ये इनका क्या है, मिक्सचर है। इसमें क्या आते हैं, डस्ट भी होते हैं। इसमें क्या होते हैं, डस्ट भी होते हैं। आप जहाँ भी बैठे हो या क्लासरूम में बैठते हो, बाहर जाते हो, तो आपके, आप जहाँ भी खड़े रहोगे, जहाँ पे आप चलोगे, उसके आसपास जो है हमेशा जो, जो गैस के, गैसेस का जो बंडल होता है, ब्लैंकेट होता है, इसको हम बोलते हैं एटमॉस्फेयर। क्या बोलते हैं इसको? एटमॉस्फेयर बोलते हैं उसको। तो हम उस एटमॉस्फेयर में रहते हैं। तो ये एटमॉस्फेयर कहाँ है? ये हमारे चारों तरफ है, इसीलिए इसका चैप्टर का नाम क्या है, एयर अराउंड अस। समझ में बात? ये जो चैप्टर है इसमें हमको पढ़ना क्या है, बेसिकली चार चीज़ों के बारे में आप जानेंगे। पहला ये, why do we need air, हमें हवा की ज़रूरत है ही क्यों। दूसरा ये पढ़ेंगे एयर पॉल्यूशन के बारे में। पॉल्यूशन का मतलब ये होता है कि गंदगी फैलाना। सिंपल भाषा में बोले तो क्या बोलता है, गंदगी फैलाना। तो एयर पॉल्यूशन कब बोलेंगे कि हवा जो है वो गंदी हो चुकी है या प्रदूषित हो चुकी है, उसके बारे में कि व्हाट पॉल्यूट द एयर्स, कौन सी ऐसी चीज़ें होती हैं, पॉल्यूट का मतलब दूषित या गंदी कर देती है हवाओं को, और कैसे हम हवा को क्लीन कर सकते हैं, कीपिंग एयर क्लीन। ओके, आपके लिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि write name of different gases. दो चार गैसेस के आपको नाम लिखना है यहाँ पे। तो कौन कौन से गैसेस का आप नाम लिखते हैं, फटाक से यहाँ कॉलम से भरते जाइए। जो को-, जो गैस हम रेस्पिरेशंस के लिए इस्तेमाल करते हैं उसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीजन। क्या बोलते हैं, हम ब्रीदिंग के लिए जो हवा इस्तेमाल करते हैं उसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीजन। तो आप ऑक्सीजन भर सकते हैं। जो हम हवा, अ, नि-, निकालते हैं हम ह्यूमंस, उसको क्या बोलते हैं, कार्बन डाई ऑक्साइड। क्या बोलते हैं उसको? कार्बन डाइऑक्साइड। ये जो ऑक्सीजन होता है इसको एक सिंबल लिखते हैं small O two, capital O भी लिख सकते हो आप, ओ टू। क्या वो लिखेंगे? O two. O two means oxygen. Carbon dioxide को क्या लिखते हैं? सी मीन्स कार्बन और डाइऑक्साइड मीन्स ओ टू, तो क्या हो जाएगा? सी ओ टू। उसी तरीके से गैस होती है हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन गैस के लिए क्या लिख सकते हैं? एच टू। एच टू का मतलब हाइड्रोजन गैस। वैसे एक गैस होती है नाइट्रोजन, इसको क्या लिख सकते हैं? एन टू। ये जो है अलग अलग गैस है। एक और गैस होती है उसको बोलते हैं सी ओ, कार्बन, इसका नाम है सी मीन्स कार्बन, ओ एक है तो इसको बोलते हैं क्या बोलेंगे? मोनोऑक्साइड। तो इसका नाम हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड। इन गैसेस के आप इन बॉक्सेस में वीडियो को पॉज करके फिलअप कर देंगे। ओके, नेक्स्ट स्लाइड में बढ़ते हैं। जो हमारा अर्थ है, हम अर्थ हमारा होम प्लेनेट है ना, जिस अर्थ होम प्लेनेट पे हम रहते हैं, ये अर्थ है और अर्थ के हम सरफेस पे रहते हैं। तो इस अर्थ के चारों तरफ में जो एयर है इसका ब्लैंकेट पाया जाता है। ये जो हमारा अर्थ है ये सराउंडेड, सराउंडेड का मतलब क्या होता है? घिरा हुआ, किसके द्वारा? एयर के द्वारा। तो ये जो हमारी अर्थ है ये हमेशा किससे घिरी रहती है? एयर के द्वारा। इसीलिए हम क्या कर सकते हैं, इसको फील कर सकते हैं, ब्रीथ कर सकते हैं। वी ऑल नीड एयर, हम सभी को ज़रूरत पड़ती है need air to breathe. Breathe का मतलब सांस लेने के लिए, ब्रीदिंग का मतलब क्या होता है? सांस लेना। तो सांस लेने के हमको हवा की ज़रूरत होती है। और हवा है क्या, एयर है क्या? तो air is the mixture of several gases. Air जो होता है ये मिक्सचर होता है किसका? सेवरल गैसेस का। केवल गैसेस ही नहीं, इसमें डस्ट भी आते हैं और वाटर वेपर भी आते हैं। वाटर वेपर कैसे आएंगे? सनलाइट जब पड़ती है किसी भी, आपके पास कहीं पॉन्ड होगा ना, रिवर्स होंगे ना, जो कैनाल्स होते हैं उसमें पानी होता है। तो जब सूरज की किरणें पड़ती हैं, मान लीजिए यहाँ पॉन्ड है, ठीक है, तो सूरज की किरणें पड़ती है तो ये गर्म होता है। गर्म होने के बाद में ये वाटर ड्रॉप्स जो है छोटे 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 पार्टिकल्स में बन के उड़ने लगते हैं ऊपर की तरफ में। इस प्रोसेस को बोलते हैं एवोपोरेशन। क्या बोलते हैं? एवोपोरेशन। तो एवोपोरेशंस के द्वारा ये जो वाटर है कहाँ आ गया आपके, कहाँ पहुँच गया? ये पहुँच गया एटमॉस्फेयर में, जो एयर है इसमें मिक्स हो गया। इसीलिए बोलते हैं कि जो एयर है उसमें क्या पाया जाता है आपका? वाटर भी पाया जाएगा। जो एटमॉस्फेयर है, क्या क्या बोलेंगे उसको? जो एटमॉस्फेयर है उसमें क्या पाया जाता है? वाटर भी पाया जाता है। और डस्ट क्यों? आप जब चलते हैं कुछ भी धूल धक्कड़ उड़ते हैं, कहाँ जाते हैं? एटमॉस्फेयर में जाते हैं। हमारे, हमारे, हमारी जो अर्थ है इसके सराउंडिंग में हम जहाँ रहते हैं, हमारी सराउंडिंग में जा रही है सारी चीज़ें, तो इसको क्या बोलते हैं? उसमें डस्ट भी मिल गया। तो एटमॉस्फेयर में क्या आ जाता है? डस्ट भी आ जाता है, वाटर भी आ जाता है और सेवरल गैसेस।
The layer of the air, ये जो हवा है ये इसकी लेयरिंग होती है। क्या होती है? जैसे आपको सर्दी के दिनों में आपको ठंडी लगती है तो क्या करते हैं, पहले एक स्वेटर पहन, पहले एक शर्ट पहनते हैं, उसके बाद एक और शर्ट पहनते हैं, उसके बाद लेयरिंग करते हैं, स्वेटर पहनते हैं, फिर जैकेट पहनते हैं, तो चार लेयरिंग हो गई ना। वैसे ही ये अर्थ है, तो अर्थ के ऊपर में एक ऐसे लेयरिंग है, फिर एक ऐसे लेयरिंग है, और ये सारी की सारी जो लेयरिंग्स हैं इनको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं, ये सारी की सारी जो आ, सारी की सारी जो लेयर्स हैं ये है गैसेस की। तो ये जो गैसेस की लेयरिंग है इन्हीं को क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेयर। क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेयर। और ऐसे ऐसे five, there are five layers of the atmosphere. कितने होते हैं, फाइव। कितने, फाइव लेयर्स होते हैं। इनके नाम क्या है, पहले को बोलते हैं ट्रोपोस्फेयर। क्या बोलेंगे, ट्रोपोस्फेयर। दूसरे को बोलते हैं स्ट्रेटोस्फेयर। क्या बोलते हैं, स्ट्रेटोस्फेयर। तीसरे को क्या बोलेंगे, मेसोस्फेयर। चौथे को थर्मोस्फेयर और पांचवें को एक्सोस्फेयर। एक बार और रिपीट करते हैं नाम, ट्रोपोस्फेयर धरती से, अब धरती पे हो, आप पतंग उड़ाते हो ना, काइट फ्लाइंग करते कि नहीं किसे आप लोग, तो काइट फ्लाइंग करते तो क्या होती है, काइट जो है पहले लो ले लो हाइट पे होगी, मान लो कि आप यहाँ छत पे हो, टेरिस पे, ठीक है, तो यहाँ से आपने काइट पत, पतंगे उड़ानी शुरू की, तो आपकी पतंग यहाँ थी, कुछ दिन बाद, कुछ टाइम के बाद में कुछ और दूरी चली जाएगी, फिर कुछ और दूर गई। तो जो पहली वाली जो लेयर होगी उसको क्या बोलेंगे आप, समझ लो कि आप अर्थ से ऊपर की तरफ उड़ना शुरू किए, तो सबसे पहले जो लेयर मिलेगी एयर की उसको क्या बोलते हैं, ट्रोपोस्फेयर। क्या बोलेंगे, ट्रोपोस्फेयर। उसके बाद में कुछ और ऊंचाई पे पहुंचेंगे तो लेयर का नाम चेंज हो जाएगा, उसको बोलेंगे स्ट्रेटोस्फेयर। क्या बोलेंगे, स्ट्रेटोस्फेयर। उसके बाद देखिए टोटल लेयर्स कितनी थी, फाइव। तो one two three four five, middle में कौन आया, थ्री। तो वन टू, तो फर्स्ट लेयर को बोल रहे हैं ट्रोपोस्फेयर, दूसरे को बोलते हैं स्ट्रेटो, तो थर्ड वाले को क्या बोलेंगे, मिडिल में आ रहा है ना, तो इसीलिए इसका नाम क्या है, मेसोस्फेयर। क्या बोलते हैं इसको, मेसोस्फेयर। चौथे का नाम है वो है थर्मोस्फेयर। थर्मोस्फेयर क्यों, थर्म का मतलब होता है टेम्परेचर से, ठीक है ना, तो इसका टेम्परेचर से कुछ कनेक्शन होता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, थर्मोस्फेयर। और उसके बाद होता है सबसे लास्ट में जहाँ पे एटमॉस्फेयर खत्म ही हो जाता है, उसको बोलते हैं एक्सोस्फेयर। क्या बोलेंगे, एक्सोस्फेयर। और स्फेयर सबके नाम में आप चेक देख रहे हो कॉमन, सबके नाम में स्फेयर लगा हुआ है। और स्फेयर का मतलब क्या होता है, स्फेयर का मतलब होता है आपके पास बॉल होगी ना, जिस बॉल से आप लोग जो फुटबॉल खेलते हो या वॉलीबॉल खेलते हो या बैट बॉल खेलते हो, तो जो बॉल है उस बॉल का जो शेप होता है कैसा होता है, होता है स्फेरिकल। तो स्फेयर है, एक गोला है। वैसे ही अर्थ भी हमारी क्या एकदम गोल है। तो ये जो एयर है इसके चारों तरफ ऐसे पाई जाती है, ऐसे ऐसे।
इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? स्फेयर बोलते हैं। तो ये जो गैसेस हैं ये किस रूप में है? स्फेरिक रूप में है। इसीलिए जितने भी एटमॉस्फेयर में फाइव लेयर्स हैं उनके नाम में क्या प्रीफिक्स लगा है? स्ट्रेट स्फेयर। अब देखिए ध्यान से, ये हमारी अर्थ हो गई। अर्थ को क्या बोलते हैं? ब्लू प्लेनेट क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पे सेवेंटी परसेंट क्या पाई जाती है? वाटर पाई जाती है। अर्थ से हम मूव करना शुरू किए तो सबसे पहले क्या होती है? ट्रोपोस्फेयर। आपको पता है कि बारिश के दिनों में, अभी तो बारिश का मौसम आ ही चुका है, तो जब भी बारिश होती है तो जो बादल आप देखते हो ना आसमान में, ये सारे के सारे बादल बनते हैं इसी लेयर में। कौन से लेयर में? ट्रोपोस्फेयर। कौन से लेयर में बनते हैं? ट्रोपोस्फेयर में। जितने सारे बादल बनते हैं, ये बादल बहुत ऊंचाई पे नहीं बनते हैं, ये धरती से दो से तीन किलोमीटर ऊपर की ऊंचाई पे बनते हैं, कुछ पाँच किलोमीटर, कुछ आठ किलोमीटर की ऊंचाई पे बनते हैं। तो सारे के सारे बादल जो बनना होता है कौन से लेयर में होता है? ट्रोपोस्फेयर में। दूसरा जो स्फेयर होता है इसको बोलते हैं स्ट्रे-, स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर क्यों बोलते हैं? ये जो है इसमें न तो बादल्स बनते हैं और ना ही यहाँ पे धूल धक्कड़ होते हैं, ये पूरी तरीके से फ्रेश होता है। और जो एयरप्लेन्स पे कौन कौन चढ़ा है आप लोग उसमें, जो एयरप्लेन है ना इस स्फेयर में उड़ता है। कौन से में? स्ट्रेटोस्फेयर में। उसके बाद बात आती है किसकी? मेसोस्फेयर की। तो मेसोस्फेयर थर्ड हो गया। उसके बाद जो सैटेलाइट्स धरती से छोड़े जाते हैं वो छोड़े जाते हैं किसमें? थर्मोस्फेयर में। तो थर्मोस्फेयर। उसके बाद लास्ट में कौन सा स्फेयर? एक्सोस्फेयर। ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि why do we need air, हमें हवा की ज़रूरत क्यों है? मैं आपसे पूछूं क्यों ज़रूरत है, तो आप क्या बोलेंगे? सर हवा इसलिए ज़रूरत है क्योंकि हमें ब्रीदिंग करनी होती है। हवा इसलिए ज़रूरी है कि जितने पेड़ पौधे हैं उनको ब्रीदिंग करने की ज़रूरत होती है। हवा इसलिए ज़रूरत है क्योंकि जितने एनिमल्स होते हैं, बहुत लोगों के घर बुफेलो होंगे, काऊ होंगे, किसी के घर कैट्स होंगे, डॉगी होंगे, वो भी तो ब्रीदिंग करेंगे ना। तो इसीलिए हवा जो है ज़रूरत है। और हवा नहीं रहेगी तो क्या होगा, हमने सांस ले पाएंगे तो नहीं, मर जाएंगे, पेड़ पौधे सूख जाएंगे, इसलिए हवा जो है ज़रूरत होती है। तो ऑल लिविंग थिंग्स, जितनी भी सजीव चीज़ें होती हैं, नीड एयर टू ब्रेथ, सांस लेने के लिए सबको एयर की ज़रूरत होती है। So if there was no air, अगर हवा नहीं होती, there would be no plant. अगर हवा नहीं होती तो कितनी सैड बात है बताओ, प्लांट्स नहीं होते, कोई एनिमल्स नहीं होते, और ह्यूमन बीइंग जितने हम इंसान हैं धरती पे ये भी नहीं होते। तो नहीं होते तो कोई कितना सुना लगता बताओ धरती पे। Though The we can we can not see, smell और टेस्ट। इसके अलावा ना तो हम अगर हवा नहीं रहती तो ना हम कुछ देख सकते, ना ही स्मेल कर सकते, सुगंध ले सकते किसी चीज़ को, और ना ही टेस्ट कर सकते, किसी किसी चीज़ को खा के बता सकते थे कि उसका टेस्ट क्या है। It will breathe in air if it taste it. We breathe in air, हम क्या करते हैं, हवा के सांस लेते हैं। Breathing in air is important for the humans and animals to live. जिंदा रहने के लिए जितने भी एनिमल्स होते हैं और ह्यूमंस हैं उनके लिए ज़रूरी होता है। ये प्लांट देख रहे हो ना आप, ये ये प्लांट के रूट्स हैं और ये स्टेम है और इसके लीव्स हैं। तो ये सूरज देवता से क्या मिलती है, इनको सनलाइट मिलती है। जितने प्लांट्स होते हैं ये सनलाइट लेते हैं और यहाँ से रूट से वाटर लेकर के क्या करते हैं, ये करते हैं अपना फूड कंज्यूम करते हैं, फूड बनाते हैं। ये बेसिकली फूड मेकिंग इनका किचन होता है। जितने पेड़ के पत्ते होते हैं इसमें किचन होता है, इसमें खाना पकाते हैं। और खाना पकाने के बाद जो गैस रिलीज होती है उस गैस को बोलते हैं ऑक्सीजन। और यही ऑक्सीजन गैस क्या करते हैं हम ब्रीदिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। Human beings and animal inhale oxygen. जितने ह्यूमन बींग्स हैं, हम ह्यूमन बींग्स, जितने स्टूडेंट्स आप लोग वीडियो सुन रहे हो या नहीं सुन रहे, मम्मी पापा भाई बहन सारे लोग, सारे लोग ह्यूमन बींग्स हैं। और जितने सारे एनिमल्स, किसी के घर कोई काऊ है, बुफेलो है, कैट है या डॉगी है, तो जितने सारे आप एनिमल देते हो ये सारे लोग इनहेल करते हैं। इनहेल का मतलब सांस लेते हैं। कौन से गैस का? ऑक्सीजन। और इसका फॉर्मूला मैंने क्या बताया? ओ टू। क्या बताया? O two. और एक्सहेल एंड एक्सहेल, एक्सहेल का मतलब सांस निकालना, छोड़ना। कौन सी गैस? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या फॉर्मूला बताया मैंने? C O two. Carbon dioxide where है, जबकि द प्लांट्स एंड ट्री, जितने छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं, किसी के घर गोभी का प्लांट होगा, किसी के घर फ्लावर का प्लांट होगा, किसी के घर रोज के प्लांट्स होंगे, या किसी के ट्री होगा, तो जितने सारे ट्री होते हैं और ये जो प्लांट होते हैं ये क्या करते हैं, इनहेल करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। इनहेल मतलब वो सांस लेते हैं कौन सी गैस का? कार्बन डाइऑक्साइड का। और एक्सहेल किसको करते हैं? एक्सहेल का मतलब बाहर निकालना, कौन सी गैस को? ऑक्सीजन को। Plants need a need air to make their food. और जितने प्लांट्स हैं उनको कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत पड़ती है अपने खाने को पकाने में। ठीक है, इसके आगे नेक्स्ट लेक्चर में आएगा। Okay, thank you.